Example number three, a mass of ten K G falls freely a distance of ten metre from rest. एक मास को रेस्ट से क्या किया जाता है, एक हाइट टेन मीटर से नीचे फॉल करवाया जाता है। And is then and is then brought to rest after penetrating through one metre in sand. और उस मास को रेस्ट पे लाया जाता है कब, after penetrating through one metre in sand, जब वो सैंड के अंदर एक मीटर डिस्टेंस है वो पेनिट्रेट करके अंदर चला जाता है। Find the average force exerted by the sand on it. तो हमें क्या कैलकुलेट करना है कि वो एवरेज फोर्स जो ये जो सैंड है वो उस मास के ऊपर एग्जर्ट कर रही है। मान लेते हैं पहले मास की पोजीशन क्या थी, ए थी, यहाँ से टेन के जी मास का एक वेट है वो नीचे गिराया जाता है। पहले वो रेस्ट पे था, जब वो नीचे गिरेगा टेन मीटर की हाइट से तो वो किसी ना किसी वेलोसिटी से क्या करेगा, अर्थ के सरफेस को टच करेगा, मतलब वो मोशन में होगा। और उसके बाद में क्या करता है वो सैंड, उसकी वेलोसिटी ज़्यादा होने की वजह से, मतलब ज़्यादा होगी तभी वो क्या कर रहा होगा, सैंड के अंदर एक मीटर डिस्टेंस आगे और पेनिट्रेट कर जाएगा, मतलब अंदर तक चला जाएगा। पर इतना वन मीटर डिस्टेंस कवर होने के बाद में वो क्या आ जाता है, मास रेस्ट पे आ जाता है। यहाँ पे क्यों रेस्ट पे आ गया, क्योंकि उसकी अपोजिट साइड में उसने क्या करा होगा, कोई ना कोई फोर्स एक्सपीरियंस किया होगा, और वो फोर्स कौन लगा रही होगी, सैंड। ये सैंड क्या कर रही होगी, अपोजिट डायरेक्शन में उस मास के ऊपर कोई ना कोई फोर्स लगा रही होगी, जिसकी वजह से वो मास जो पहले यहाँ मोशन में था वो क्या आ जाएगा, रेस्ट में। तो सबसे पहले बात करते हैं motion from rest to ground. पहले यहाँ पे जो मास था वो रेस्ट में था, नीचे फॉल करवाया तो वो मोशन में आ गया। पहले रेस्ट में था तो इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो, अब मोशन में आ गया तो वी उसकी मान लेते हैं फाइनल वेलोसिटी है। कब, जब वो अर्थ के सरफेस यहाँ बीस पर टकराएगा, यहाँ तक सिर्फ। कितने डिस्टेंस कवर की उसने, टेन मीटर। तो डिस्टेंस इसने एस की जगह एच से डिनोट कर रखी है, टेन मीटर। और हमें पता है कि जैसे वो नीचे की तरफ गिरेगा तो हर एक पॉइंट पे उसकी वेलोसिटी भी क्या हो रही होगी, चेंज हो रही होगी, जिसकी वजह से एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुआ होगा। और वो एक्सेलरेशन किस वजह से प्रोड्यूस हुआ होगा, ग्रेविटी की वजह से। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी वो हमें पता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर में कितनी होगी, नाइन पॉइंट एट, मतलब ऐसा यूनिट के अंदर। अगर ग्रेविटी की वजह से एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हो रहा है, ए की जगह हम क्या यूज़ कर रहे हैं, जी, क्योंकि ये जो एक्सेलरेशन है वो ग्रेविटी की वजह से प्रोड्यूस हुआ है, तो ए की जगह जी यूज़ करेंगे और एस की जगह एच। तो हमने बेसिक फॉर्मूले किए थे, V square is equal to U square plus का टू ए एस, ए की जगह जी ले ले रहे और एस की जगह एच। फाइनल वेलोसिटी हमने वी मानी है, इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो, टू की जगह two, acceleration due to gravity nine point eight.